Hey guys welcome to the channel. So आज जो हम बात करेंगे ये टॉपिक थोड़ा philosophy से हटके है और ये है time travel के बारे में। तो बहुत सारे लोगों को ये लगता है क्योंकि हमने ऐसी मूवीज़ देखी हैं, ऐसी कहानियाँ पढ़ी हैं कि अगर time machine बन जाए जो कि बनेगी तो time machine के थ्रू आप जाके पास्ट चेंज कर सकते हो, है ना? लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि अगर आपके पास time machine हो और आप फिर भी पास्ट चेंज नहीं कर सकते तो आपको कैसा लगेगा? फिर बहुत सारे लोग कहने लगेंगे हाँ क्योंकि अगर मैं जाऊँगा तो भले वो चेंज नहीं होगा, एक पैरेलल यूनिवर्स बन जाएगा। नहीं, ये सब हमें मूवीज़ ने सिखाया है और ये थ्योरी जो है, इस थ्योरी को बोलते हैं grandfather paradox. सो ये वही थ्योरी है कि अगर क्या हो, अगर आपने पास में जाके अपने grandfather को मार दिया तो आपके कभी फादर ही कभी पैदा नहीं होंगे और आप कभी पैदा नहीं होंगे। और जब आप कभी पैदा हुए ही नहीं टाइमलाइन में तो आप वापस जाके अपने grandfather को मार नहीं सकते। और जब आप उन्हें नहीं मार सकते तो आपके फादर पैदा होंगे और आप भी पैदा होंगे। इसीलिए इट्स इम्पॉसिबल, या कहें कि ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप टाइमलाइन को चेंज कर सकें। लेकिन इस शॉर्ट स्टोरी में ये चीज़ इतनी क्लियरली समझ में नहीं आती, तो मैं आज आपको इसे थोड़ा डिटेल में समझाऊंगा। सबसे पहली चीज़ जो इसे समझने के लिए ज़रूरी है, यहाँ पे सिर्फ दो रियल एग्जिस्टिंग टाइमलाइंस हैं जिन्हें हम एक्सपीरियंस करते हैं। सॉरी, टाइमलाइन नहीं, time, जिस जिसे हमने डिफ्रेंशिएट करते हैं पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर में, ठीक है। तो पास्ट हमने एक्सपीरियंस किया हुआ है, एवरी पासिंग मोमेंट जो है वो पास्ट बनता चला जा रहा है और जो समय बीत गया वो पास्ट है, जो कि रियल है, जिसके सबूत हैं, जो हमने एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। तो उसे झुटलाया नहीं जा सकता, उसे मना नहीं किया जा सकता। फिर आता है प्रेजेंट, जो हम रियल में अभी महसूस कर रहे हैं, जो हमारे सामने है। लेकिन जो फ्यूचर है वो एक इमेजिनरी है, वो एक थ्योरेटिकल science है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर फ्यूचर की आप बात भी कर लें और आप फ्यूचर के बारे में कितने क्यों ना सोच लें, उसे एक्सपीरियंस करने का सिर्फ एक तरीका है, जब वो आपका प्रेजेंट बन जाएगा। तो यानी कि सिर्फ और सिर्फ पास्ट और प्रेजेंट, यही दो रियलिटी है, फ्यूचर थ्योरेटिकल है। आप कितना ही सोच लें, आप पाँच साल बाद ये करेंगे, वो करेंगे, दस साल बाद, लेकिन उसे पता करने का, श्योर होने का सिर्फ एक ही तरीका है, जब आप उस मोमेंट पे पहुंच जाएंगे। और जब आप उस मोमेंट पे पहुंच जाएंगे तब वो आपका प्रेजेंट बन जाएगा। तो यानी कि फ्यूचर कहें तो एक तरीके से रियल वर्ल्ड में एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि हम उसे एक्सपीरियंस ही नहीं कर सकते। हमारे पास सिर्फ दो ही एक्सपीरियंस्ड जो है वो time है इसमें, अगर हम देखें वो है पास्ट और प्रेजेंट, जिसकी सर्टेनिटी है, जिसके जो प्रूवन है, जो आप और मैं हम दोनों कह सकते हैं कि हाँ पास्ट मैंने जिया था और प्रेजेंट मेरे पास अभी है। लेकिन फ्यूचर के बारे में आप सिर्फ बातें बना सकते हो, लोग आपको बता बातें बता सकते हैं, लेकिन उसे महसूस सिर्फ आप एक ही तरीके से करोगे जब वो आपका प्रेजेंट बन जाएगा। तो यानी कि फिर वो प्रेजेंट ही हो जाएगा, फिर भी वो फ्यूचर नहीं रहेगा, फिर फ्यूचर उससे आगे का। लेकिन इन दी एंड पास्ट और प्रेजेंट के अलावा जो फ्यूचर है ना वो थ्योरेटिकल है। सो आई होप ये क्लियर हो गया हो, ठीक है। इसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो ये कि टाइमलाइन एक ही होती है। और जब मैं कह रहा हूँ टाइमलाइन एक है तो यानी कि टाइमलाइन जो है वो शुरू हो रही है स्टार्ट से, जहाँ जब से time शुरू हुआ, जब से हमारा बिग बैंग हुआ और उसके आगे वो आगे बढ़ता चला जा रहा है, जो यूनिवर्स है वो एक्सपेंड होता चला जा रहा है और time आगे बीतता चला जा रहा है। यानी कि चौदहवीं सदी के बाद पंद्रहवीं आई, पंद्रहवीं के बाद सोलहवीं आई, सोलहवीं के बाद सत्रहवीं आई, सत्रहवीं के बाद अट्ठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं और आज हम इक्कीसवीं सदी में हैं, ठीक है। इस तरीके से time जो है वो फॉरवर्ड एक ही डायरेक्शन में चलता है, वो घूमता फिरता नहीं है या वो रुकता नहीं है, ठीक है। वो स्पाइरल नहीं है, वो एक सीधी लाइन है, ठीक है, वो एक सीधी लाइन में चल रहा है। तो ये सबसे बड़ी बात क्लियर हो गई। क्यों? क्योंकि ये बात मैंने इसलिए बोली कि कई बार आपके पास, आपको ये लगे कि आपके पास time machine है और आप आज से पचास साल पहले चले गए और आपने प-, अगर इमेजिन आपके पास time machine है, आप आज से पचास साल पहले चले गए, आप किसी इंसान से मिले और आपने उससे बोला कि मैं तुम्हें बीस साल बाद इस जगह पे मिलूंगा, ठीक है। उसके बाद आप मशीन में बैठे और आपने एक सेकंड में time सेट किया बीस साल बाद का और आप वहाँ पे पहुँच गए। आपके लिए वो time भले ही एक सेकंड था, लेकिन उस बंदे के लिए जो उस रियल वर्ल्ड में था उसके लिए वो टाइमलाइन स्ट्रेट मूव कर रही थी, तो उसने वो बीस साल बीस साल की तरह जिए होंगे, उस पर वो फ़र्क दिखेगा, उस पर वो चीज़ें दिखेंगी। तो ये मेरा मतलब है जब मैं कह रहा हूँ टाइमलाइन इस तरीके से चल रही है, उस बंदे के लिए वो फ्यूचर है बीस साल, आपके लिए वो प्रेजेंट बन चुका है तुरंत ही, लेकिन उस बंदे के लिए आने वाला time है वो, ठीक है। और वो उस वो बंदा रियल में उसको एक्सपीरियंस करेगा। तो जब मेनली हम time travel में बात करते हैं तो हमें, हमें ये चीज़ लगती है कि चीज़ें सेकंडों में हो रही हैं, तो यानी कि हम बातें भी सेकंडों में बनाने लगते हैं, हम कभी पूरे time का इफेक्ट जो है उसे मेजर नहीं करते, ठीक है। जो इसके अलावा तीसरी चीज़ है वो है, है कि जो एग्जिस्टेंस है, किसी भी चीज़ की एग्जिस्टेंस के लिए कॉज का होना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि बिना कॉज के कोई भी चीज़ एग्जिस्टेंस में नहीं आती। यूनिवर्स के बनने के लिए बिग बैंग का होना ज़रूरी था, ठीक है। बिग बैंग जिस वजह से हुआ वो मुझे नहीं पता, वो साइंटिस्टों को भी नहीं पता, उसको वो ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो जो भी चीज़ होगी उसके लिए कॉज ज़रूरी है। अगर कोई भी घटना होती है तो बहुत सारे वेरिएबल्स होते हैं, बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से वो चीज़ होती है। आपकी लाइफ में भी अगर आप कोई चीज़ चाह रहे हो तो उसके लिए आपको चीज़ें करनी पड़ती हैं जिसके थ्रू आपको वो चीज़ें मिलती हैं। तो without cause there will be no existence. कोई ना कोई चीज़ ऐसी होनी चाहिए जो उस चीज़ को करे, जो उस चीज़ को बनाए, ताकि वो चीज़ एग्जिस्टेंस में आए, क्योंकि बिना उस चीज़ के वो चीज़ एग्जिस्टेंस में आ ही नहीं सकती। लाइक अगर मैं कहूँ कि आपको खाना खाना है तो आपको खाना बनाना पड़ेगा या खाना ऑर्डर करना पड़ेगा, फिर भी उसे कोई बनाएगा तभी वो एग्जिस्टेंस में आएगा। आप कोई भी चीज़ करोगे, आपको मूवी देखनी है तो किसी को कोई डायरेक्टर होगा, एक्टर्स होंगे, बहुत सारे लोग मूवी मिलकर बनाएंगे, उसके बाद ही आप उसे देख पाओगे। बिना कॉज के, बिना किसी रीज़न के कोई भी चीज़ एग्जिस्टेंस में नहीं आ सकती, ठीक है। तो और ये कॉज वो है जब हम बात करते हैं कि हम time में वापस चले जाएं, आपके पास time machine है और आप time को बदल दो, तो वहाँ पे आप जो चीज़ कर रहे हो ना, आप जो चीज़ क्रिएट कर रहे हो वो एक कॉज है। आपने उस कॉज को क्रिएट किया जिसकी वजह से चेंज क्रिएट हुआ, एक नया सिनेरियो क्रिएट हो गया। तो ये सबसे बड़ी चीज़ हो गई, ठीक है। अब तो जो इमेजिनरी सिनेरियो है उस इमेजिनरी सिनेरियो में ये लेते हैं कि हिटलर, ठीक है, सब लोग जानते हैं कि वो कितना क्रूर था और कितना मतलब निर्दयी था, उसने कितने लोगों को मारा और नरसंहार किया। तो आप कहते हैं कि मैं पास में जाके हिटलर को मार देता हूँ और टाइमलाइन बदल देता हूँ, है ना? आपको लगता है इतना आसान है? नहीं, आप नहीं बदल सकते। और यहीं पे grandfather paradox, और यही मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे आपके पास time machine है, आप time में जाके हिटलर को मार भी सकते हो लेकिन आप उसे मार नहीं सकते। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये, तो इसे समझाने के लिए मैं कॉपी पेन जो है इस पर ड्रॉ करूँगा और आपको दिखाता रहूँगा, ठीक है, साथ में। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि सबसे पहले हम टाइमलाइन को समझ लेते हैं, ठीक है। जब हिटलर, ये वर्ल्ड वॉर टू का time है और उसके बाद ये time है प्रेजेंट का जिसमें से आप जाओगे, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू, और कोई भी दिन ले सकते हो आप, लाइक अगर मैं बात करूँ तो आपने ले लिया पंद्रह सितंबर और आपने कहा मैं जाऊँगा तीन बजे दोपहर में, ठीक है। तो ये टाइमलाइन हो गई, ठीक है, ये टाइमलाइन हो गई। अब अब आप इसमें वर्ल्ड वॉर टू के time पे चले गए, ठीक है। तो जब आप वर्ल्ड वॉर टू के time पे चले गए यहाँ से, अब आपका एक वर्जन, क्योंकि हम बात कर रहे हैं आपके लिए अब time उस तरीके से नहीं चल रहा है जिस तरीके से टाइमलाइन एग्जिस्ट करती है, जिस तरीके से टाइमलाइन एक सिंगल फ्लो में बहती है। अब आपके पास time machine है तो आप कहीं भी जा सकते हो। आप पास में चले गए हैं, आप चले गए वर्ल्ड वॉर टू के time पे, आपने हिटलर को मार दिया। तो एक बात आप ध्यान रखना कि जब आप वर्ल्ड वॉर टू के time पे चले गए ना यहाँ से, जब आप वर्ल्ड वॉर टू के time पे चले गए और आप अब यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हो, लाइक मैं इसे आप खुद को नाम देता हूँ मी, तो जब मैं यहाँ पे चला गया वर्ल्ड वॉर टू के time पे और अब मैं वर्ल्ड वॉर टू के time पे पहुँच गया, तो ये मेरा प्रेजेंट बन गया। अब जब मैं वर्ल्ड वॉर टू के time पे हूँ ना, तो मैं ये मेरा प्रेजेंट है, है ना। और मेरा पास कौन सा बन गया, जब मैं वर्ल्ड वॉर टू के time पे जा रहा था अपने करंट time में से, क्योंकि अब मैं अपने करंट time में नहीं हूँ, अब मैं वर्ल्ड वॉर टू में पहुँच चुका हूँ फोर्टीज़ में, अब ये मेरा प्रेजेंट बन गया है। और जहाँ पे मैं पहले था टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू में पंद्रह सितंबर तीन बजे, ये मेरा बन चुका है पास्ट। ये चीज़ आप देख लीजिए, ये मेरा बन चुका है पास्ट। और यहाँ पे एक चीज़ और समझ लेते हैं, सबसे पहले वर्ल्ड वॉर टू जो था पहले पास्ट था और ये जो था प्रेजेंट था, two twenty twenty two, twenty twenty two ये फर्स्ट सिनेरियो था, ये सेकंड सिनेरियो है, ये देख लीजिए आप।
तो पहले जो था ये मेरा प्रेजेंट था 2022 और ये मेरा पास था। अब मेरे जो पास में जाके पास को बदलने की वजह ये थी, जो वजह थी ना, वो पास में हिटलर का ज़िंदा होना था। अगर पास में हिटलर ज़िंदा ना होता तो मैं प्रेजेंट में कभी उसे मारने की नहीं सोचता और उसे बदलने की नहीं सोचता। तो जिस, जो कॉज में बात कर रहा था, जो कॉज की, बिना कॉज के एग्जिस्टेंस नहीं होता, बिना कॉज के कोई चीज़ नहीं होती, तो मेरा पास में जाने का जो कॉज है वो है हिटलर का एग्जिस्टेंस। अगर हिटलर का एग्जिस्टेंस ही नहीं होता तो मैं कभी जाता ही नहीं। देख लीजिए आप, हिटलर का एग्जिस्टेंस अगर नहीं होता तो मैं कभी जाता ही नहीं उसे मारने, लेकिन हिटलर का एग्जिस्टेंस है इसलिए मैं उसे मारने जा रहा हूँ पास्ट में। अब जब मैं पहुँच गया, जो कि हमारा सेकंड सिनेरियो है, जिसमें मैं वर्ल्ड वॉर टू में पहुँच चुका हूँ हिटलर के पास, और अब जो 2022 जहाँ से मैं जा रहा था time से, वो मेरा पास बन चुका है, और अब मैं वहाँ पे पहुँच चुका हूँ, वो मेरा प्रेजेंट है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। अब आप कहते हैं कि यहाँ पे तीसरे सिनेरियो में मैंने हिटलर को मार दिया। अब जो तीसरे सिनेरियो में मैंने हिटलर को मार दिया, अब ये मेरा प्रेजेंट हो गया, हिटलर इज़ डेड, ओके। अब यहाँ पे ये चीज़ समझनी होगी कि टाइम लाइन क्योंकि एक सिंगल फ्लो में जा रही थी, जैसे कि मैंने एरो बनाया ना, ये टाइम लाइन इस फ्लो में जा रही थी वर्ल्ड वॉर टू से प्रेजेंट में 2022 में। अब जब मैंने हिटलर को मार दिया तो फ्यूचर में जो मेरा ये प्रेजेंट सेल्फ है, जिस जो मेरा प्रेजेंट सेल्फ है फ्यूचर में, जो मैंने आपको बताया था कि एग्जिस्टेंस का होना ज़रूरी है किसी कॉज के लिए, अब जो सबसे पहली जो सबसे पहली वाली इक्वेशन थी ना, अब ये टाइमलाइन जब आगे बढ़ेगी तो इस टाइमलाइन में आगे हिटलर कहीं होगा ही नहीं, हिटलर का जिक्र ही नहीं होगा, हिटलर का ये जिक्र होगा कि हिटलर मर गया था वर्ल्ड वॉर टू के time पे। और इसके आगे की टाइमलाइन में मुझे प्रेजेंट में 2022 में ये पता चलेगा कि हिटलर मर चुका था। तो जब कोई चीज़ है ही नहीं, कोई रीज़न ही नहीं है, तो क्या मैं वापस जाऊंगा? अब आप ये समझ लेना सबसे पहले कि जिस वर्जन ने, आपके वर्जन ने हिटलर को मारा है ना, वो प्रेजेंट है, और ये वाला वर्जन पास्ट है जो गया था, जो पीछे गया था ना, वो वर्जन पास्ट है आपका, और उस, उस पास्ट वर्जन ने ही आपको क्रिएट किया है। उस पास्ट वर्जन की वजह से आप एग्जिस्टेंस में हो, ये समझ लेना, उस पास्ट वर्जन की वजह से ही आप एग्जिस्टेंस में हो, क्योंकि टाइमलाइन जैसा कि मैंने बताया वो पास्ट से प्रेजेंट और प्रेजेंट से फ्यूचर में जाती है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, और सबसे पहले वर्ल्ड वॉर टू और उसके बाद like nineteen ninety one two three four five six ऐसे two thousand two thousand one two thousand twenty two जिसमें हम हैं। तो जब आपने उसे मार दिया पास्ट time में, वर्ल्ड वॉर टू के time पे, तो यानी अब वो ज़िंदा था ही नहीं और सबको पता चल गया वो मर गया था।
तो क्या जब आपको ये चीज़ पता है और अब कोई कॉज रहा ही नहीं, जिसके लिए मैंने कहा था कि कॉज का होना ज़रूरी है एग्जिस्टेंस होने के लिए किसी चीज़ की, तो क्या विदाउट कॉज जो आपका फर्स्ट वर्जन जो था जब पास्ट में गया था उस उस एक कॉज के साथ गया था और अब वो कॉज वहाँ से चला गया, तो क्या आप कभी पास्ट में जाओगे? और जब वो आप कभी पास्ट में जाओगे ही नहीं, क्योंकि हिटलर तो मर चुका है, और जब आप कभी पास्ट में जाओगे नहीं तो हिटलर को मारेगा कौन? कोई नहीं, तो हिटलर ज़िंदा रहेगा। समझ गए आप? तो यानी कि अगर वही चीज़ वाली grandfather paradox में दादाजी वाली कि आपने अपने दादाजी को मार दिया तो आपके पिताजी कहीं पैदा नहीं हुए, यानी कि आप पैदा नहीं हुए, और अगर आप पैदा नहीं हुए तो उन्हें, तो आप पैदा नहीं हुए तो फिर वो मर कैसे सकते हैं, और वो मरे नहीं तो यानी कि आप पैदा हुए, है ना। तो आपका पैदा होना ज़रूरी है क्योंकि time जो है ना वो खुद को करेक्ट कर लेता है, time खुद को करेक्ट कर लेता है। एज जो time है उस time को पता है कि ये सारी चीज़ें होने वाली हैं और ये सारी चीज़ें उस टाइम लाइन में ही हैं, क्योंकि time उसी हिसाब से चलता है। तो ये था मेरा एक्सप्लेनेशन एंड मुझे लगता है कि ये कंफ्यूजिंग हो सकता है कुछ लोगों को, क्योंकि लोग जो है वो अपने पर्सपेक्टिव से समझना चाहते हैं। वो सोचते हैं कि मैंने मार दिया तो अब तो वो टाइमलाइन बदल जानी चाहिए ना, या वहाँ से मार दिया तो पैरेलल डायमेंशन बन जानी चाहिए, लेकिन नहीं, आप डिटेलिंग को समझिए। उसमें जो डिटेलिंग है वो ये कि आपके हिसाब से आपके लिए एक सेकंड एक बटन का फासला है बस, चाहे वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू हो चाहे वो वर्ल्ड वॉर टू हो, लेकिन जो टाइमलाइन है वो उसी हिसाब से चल रही है, वो उसी लंबे दर्जे में चल रही है। मैंने सबसे पहला एग्जांपल दिया था कि आप अगर 1950 में किसी किसी को जाके कहो कि मैं 30 साल बाद मिलूंगा, तो आप तो एक बटन दबा के 30 साल बाद आ जाओगे, लेकिन उस बंदे को 30 साल इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके लिए वो 30 साल 30 साल जैसे ही गुजरेंगे। तो जब आपने वर्ल्ड वॉर टू के time पे हिटलर को कर दिया उसका काम, तो अब वहाँ से जो time है ना वो उसी तरीके से चलेगा और बुक्स उसी तरीके से लिखी जाएंगी कि हिटलर मर चुका था और हिटलर ख़त्म हो गया था। तो फिर जब वो कॉज ही नहीं बचा, विदाउट उस कॉज, तो आप कभी जाओगे ही नहीं पास्ट में हिटलर के पास और वो ज़िंदा रहेगा, क्योंकि आप कभी गए ही नहीं ना, जो काम किया था वो आपने किया था और आप कभी गए नहीं, तो यानी कि वो ज़िंदा है। और ये एक साइकिल है, ये एक लूप है, ठीक है, ये एक लूप है जिसे आपने क्रिएट किया है। ये थी सिर्फ एक थ्योरी है, I guess. अगर आप मुझसे ज़्यादा इसमें डिटेलिंग में पूछने लगो तो शायद मैं भी ना आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर दे पाऊँ। ये एक इस टाइप का लूप है कि जिस जिस जिसमें ये यूनिवर्स काम करता है कि एक बंदा लूप को कॉज करता है और फिर वो लूप चलता रहता है। और इससे अगर आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझना है तो आप एक टीवी सीरीज़ है ट्वेल्व मंकीज़, उसे देखना तो आप समझ जाओगे, the snake eating his own tail. तो बहुत अच्छी सीरीज़ है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी सीरीज़ है। I guess मैं कहूँगा time travel के ऊपर उससे बेहतरीन सीरीज़ मैंने आज तक नहीं देखी कोई भी। और मैं जब कह रहा हूँ मैंने बहुत, मैंने I guess जितनी भी time travel सीरीज़ हैं सारी देखी होंगी, लेकिन उससे बेहतर आज तक कोई नहीं देखी।
तो आप वो देखना, क्योंकि और शायद तब आप इसे ज़्यादा अच्छे से समझ पाओ। तो यही है time travel sorry grandfather paradox कि अगर आपके पास time machine हो तो भी आप time को बदल नहीं सकते, क्योंकि चीज़ें जिस तरीके से हुई वो हुई उस तरीके से, क्योंकि जो फ्यूचर था वो उस तरीके से बना जिसने सारी पास्ट ने प्रेजेंट को बनाया, प्रेजेंट ने फ्यूचर को बनाया, और शायद फ्यूचर ने ही हमारे पास्ट को बनाया हो। इसके लिए हमें हमारे फ्यूचर के आने का वेट करना पड़ेगा, जब वो प्रेजेंट बन जाएगा तो ही हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। सो आई गेस आप लोगों को समझ में आ गई हो चीज़ कि ये grandfather paradox कैसे काम करता है। अगेन मैं एक बार और क्लियर कर देता हूँ कि हिटलर वर्ल्ड वॉर टू के time पे ज़िंदा था और इसी वजह से हिटलर वर्ल्ड वॉर टू के time पे ज़िंदा था और इसी वजह से आपने उसे मारने का फ़ैसला किया। ये वो कॉज था जिस कॉज ने इस सिनेरियो को क्रिएट किया। लेकिन जब आप 2022 से वर्ल्ड वॉर टू में पहुंच गए तो उस time पे अब आपका वो 2022 वाला वर्जन पास्ट बन चुका है और आगे जो आपने की, जब आप वर्ल्ड वॉर टू के time पे पहुंच चुके हो तो फ्यूचर जो वो वो है आपका प्रेजेंट बन चुका है। ठीक है, अब आपने उसे मार दिया तो वो टाइमलाइन में इफेक्ट आएगा और टाइमलाइन में इफेक्ट की वजह से आपके पास के पास वो कॉज ही नहीं था जिस वजह से वो पास्ट में वापस गया था मारने हिटलर को। तो जब उसके पास वो कॉज ही नहीं था तो यानी वो वापस ही नहीं जाएगा, और अगर वो कभी वापस जाएगा ही नहीं तो आप एग्जिस्ट ही नहीं करोगे, और आप एग्जिस्ट ही नहीं करोगे तो आप उसे मारोगे कैसे? ठीक है, समझ आई होप ये क्लियर हो गया होगा। इससे ज़्यादा अगर कोई चीज़ ना समझ में आई हो तो कमेंट करके मुझे बताना, मैं ज़रूर और कुछ अगर क्लियर करने मैं कर सकता हूँ तो मैं कोशिश करूँगा। और ये एक थ्योरी है जैसा कि बताया गया है, है ना, और तो ये एक थ्योरी है। Time travel obviously in future जो है उसका इन्वेंशन हो गई, उससे कोई नहीं बच सकता, क्योंकि ह्यूमन अगर एक चीज़ सोच ले तो वो चीज़ बनती है। और तो कमेंट में पूछ लेना अगर कोई चीज़ ना समझ में आई हो, या आपके विचार में सुनना चाहूँगा आपको कैसा लगता है, आपको थ्योरी कैसी लगती है, या ट्वेल्व मंकी सीरीज़ आप लोगों ने देखी है नहीं देखी है, और कोई time travel अच्छी सीरीज़ हो जो आप लोग मुझे रिकमेंड करना चाहें देखने के लिए तो मुझे ज़रूर बताना, मैं वो भी देख के ट्राई करूँगा। अगर मुझे कुछ नया आएगा तो मैं उनके ऊपर ही वीडियोज़ बनाऊँगा। और इस टाइप की वीडियोज़ अगर आपको और चाहिए तो आप वो भी बता देना मुझे, मैं उनके उन चीज़ों के ऊपर ही वीडियोज़ बनाऊँगा, है ना। तो बस गाइज़ यही थी आज की वीडियो, और पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें नीचे, और चैनल को subscribe कर दें, क्योंकि टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स तक पहुंचना चाह रहे हैं तो इसे आप सबके साथ मिलकर कंप्लीट करना चाहते हैं, तो आप सबका सपोर्ट चाहिए। और बस दीजिए हमें अपना सपोर्ट। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करना अपने दोस्तों के साथ या कॉलीग्स के साथ या फैमिली के साथ। And thank you guys, keep watching, peace out.